Hello friends, welcome back to kitchen for you. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं चिकन snacks के बारे में। आज हम चिकन snacks बनाएंगे जिसे हम ब्रेड के साथ बनाई है। इसे आप चिकन नगेट भी कह सकते हैं। इसकी टेस्ट बहुत ही बढ़िया है। घर में हम इसे बनाई है बहुत आसानी से, लेकिन खाने में टेस्ट बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने ढाई सौ ग्राम चिकन ले लिया है, बोर्ड चिकन, और यहाँ पे हमने स्लाइस ब्रेड लिया ले लिया है। चार से पाँच आप स्लाइस ब्रेड ले लें ढाई सौ ग्राम चिकन के साथ, और ब्रेड की जो किनारा है वो आप निकाल दें। तो इस तरीके से किनारा को आपको निकाल लेनी है और जो किनारा आपको बचते हैं उसमें से आप ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड करने के बाद फिर आप चाहे तो इसे ब्रेड क्रम्ब बना सकते हैं। तो मैं इस तरीके से पीसेस कर दूंगी, आप चाहे तो हाथों में तोड़ भी सकते हैं। पीसेस करने के बाद इसे मिक्सिंग बाउल में डाल के फिर इसका हमें पेस्ट बनानी है। पहले हम ब्रेड को पेस्ट बना लेते हैं, फिर हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो ये देखिए जो ब्रेड है वो मैं मिक्सिंग बाउल में डाल दी है, इसकी हम बस पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए पेस्ट हमने बना ली है। अब मैं इसमें डाल दूँगी चिकन। इसमें हम डाल देंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन की paste, half tablespoon black pepper, one tablespoon soya sauce, one tablespoon salt, half tablespoon paprika powder. और मैं इसे एक बार अच्छे से मिला देती हूँ। अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पे जो ब्रेड क्रम्ब हम पहले से पेस्ट करके रखा था और इस चिकन और मसाला को अच्छे से हमें इसे पेस्ट बनानी है। तो मैं इसे अच्छे से पेस्ट बना ली है। यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड में मैं हल्का सा ऑयल लगा ली है और फिर इसमें जो चिकन की हमने पेस्ट बनाई है उसे हमें अच्छे से पतली करके फैलानी है। बहुत ज़्यादा पतली नहीं है, कुछ इस तरीके से हाथों से आपको अच्छे से साइज़ कर देनी है। फिर इसकी जो साइड है उसकी शेप देने के लिए किनारा को हमें अच्छे से निकालनी है और इसकी हमें पीसेस करनी है। आप अपने मनपसंद अनुसार पीसेस छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो कुछ देखिए इस तरीके से हम नगेट के पीसेस कर लेंगे। आप देख सकते हैं चिकन बहुत ही अच्छी से पेस्ट हो चुकी है और ब्रेड के साथ अच्छे से मिल भी चुकी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ इस तरीके से आप इसे आसानी से पीसेस कर सकते हैं। इसे मैं एक अलग जगह पे निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैं बोर्ड में हल्का सा ऑयल लगा ली है और फिर इसमें इस पीसेस को हम रख देंगे। इसे रखने के बाद फिर हम इसके लिए बैटर बनाएंगे। तो ये देखिए नागेट की पीसेस तैयार है, इसे मैं साइड में रख दिया। यहाँ पे हम प्लेट में ले ली है ब्रेड कम, साइड में यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, इसमें हम डाल देंगे अंडा, क्योंकि इसके लिए हमें बैटर बनानी है। तो यहाँ पे हमने एक अंडा डाल दी है, इसके साथ हम मिलाएंगे थोड़ा सा नमक, साथ में हाफ टेबल स्पून जैसा सोया सॉस, वन टेबल स्पून जैसा मिल्क। और मैं एक बार अंडे को अच्छे से इसके साथ मिला दूंगी।
अच्छे से अंडे को हमें फाटनी है और इसी की हमें बैटर बनानी है। तो देखिए बैटर बिल्कुल परफेक्टली तैयार है। जो चिकन की नागेट है वो हम पहले बैटर में डुबो देंगे। इसे डुबोने के बाद फिर इसका हम ब्रेड क्रम लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से चम्मच की मदद से हमें पलटने हैं ताकि जो बैटर है वो अच्छे से इसके ऊपर लग जाए, ताकि जो ब्रेड क्रम है वो इसके ऊपर अच्छे से लगे। तो ये देखिए अच्छे से हमने इस तरीके से बैटर लगाने के बाद फिर यहाँ पे हम ब्रेड क्रम अच्छे से इसके ऊपर डाल देंगे। इसकी हर एक साइड हम अच्छे से ब्रेड क्रम लगा लेंगे। यहाँ पे जो ब्रेड क्रम है वो मैं कलरिंग यूज़ किया है। यहाँ पे येलो कलर मैंने डाला ब्रेड क्रम में, जिसमें इसकी कलर बढ़िया है देखने में अच्छे के लिए। आप चाहे तो नॉर्मल जो काला नहीं होता है उस ब्रेड क्रम से भी आप इसे बना सकते हैं। ब्रेड की जो किनारा हमने निकाला है उसी किनारा से आप ब्रेड क्रम इसी घर में आप बना सकते हैं। तो ये देखिए तैयार है हमारी आज के नागेट के पहले। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत चिकन snacks की रेसिपी देखने में भी बहुत अच्छी है। बस आप देख सकते हैं इसी प्रोसेस में हम सारी जो नागेट है वो हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए सारी नागेट को हम तैयार कर लेंगे और फिर इसे हमें फ्रीज़ में रख देनी है। कम से कम दो से तीन घंटा हम इसे फ्रीज़ में रखेंगे और उसी के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो बस इस तरीके से हम इसको बंद कर देंगे और फिर इसे हम दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। उसमें क्या होगा, बहुत अच्छा फूलेगा, खाने में टेस्टी होगा। और फ्रीज़ में अगर नहीं रखते हैं आप, कम से कम आधा घंटा भी इसे आप फ्रीज़ में रखें तो बहुत अच्छा होगा। तो दो से तीन घंटे के बाद हमने इसे फ्रीज़ में से निकाला है। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बनी है। जो ब्रेड कम है ये अच्छे से सेट हो चुका है इसके ऊपर और देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है कि फ्राई करने के पहले हम इसे खा जाए। तो ये देखिए बहुत बढ़िया है। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। ऑयल को हमने अच्छे से हाई फ्लेम में गर्म कर ली है, फिर फ्लेम को हमने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम में हमें इसे फ्राई करना है ताकि इसका अंदर अच्छे से फ्राई हो और बाहर भी अच्छे से फ्राई हो, ना जले, इसलिए फ्लेम को लो और मीडियम के बीच में रखनी है। तो ये देखिए नागेट को हमने डाल दी है, आप देख सकते हैं इसकी दोनों साइड पलटते रहते हुए हमें फ्राई करनी है। एक साइड पलटना है, फिर फिर दोबारा दूसरी साइड को भी पलटना है। इस तरीके से पलटते हुए आपको इसे फ्राई करनी है। एक बार में एक साइड को ज़्यादा ना फ्राई करें, थोड़ा-थोड़ा करके फ्राई करें और इसको पलटते रहे। आप देखेंगे कि ये बहुत ही बढ़िया फूल रहा है, अंदर इसकी फ्लॉपी बन रहा है। तो देखिए बहुत ही बढ़िया नागेट की रेसिपी तैयार है। इस तरीके से ब्रेड और चिकन की snacks आप घर में बनाइए, इवनिंग हो या मॉर्निंग, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए फूल भी रहा है और इस कलर भी आप देख सकते हैं। इसको डीप गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करनी है और बस इस तरीके से आपको दोनों साइड पलटते हुए फ्राई करनी है। तो देखिए इसकी कलर बहुत ही बढ़िया आ रहा है और बिल्कुल टूटते भी नहीं है, बहुत ही अच्छी बनती है।
और आप देख सकते हैं फूल भी रहा है, बहुत ही बढ़िया और अंदर बिल्कुल कच्चा नहीं रहेगा। इस तरीके से आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो ये हमारे आज की जो नागेट है वो परफेक्टली आप देख सकते हैं तैयार है। इससे ज़्यादा हमें इसे और नहीं फ्राई करनी है। इसकी कलर बहुत ही बढ़िया आ चुकी है। बस इसे हमें ऑयल में से निकाली है, एक किचन टॉवल में रख देनी है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। और ये हमारी आज की snacks तैयार है। आप इसे सर्व करें, आपको बहुत पसंद आएगा। आज की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।